कॉंग्रेस और बीजेपी जहां अब तक टिकेट की माथा पच्ची में लगी हैं वहीं आप स्टार प्रजारकों को मैदान में उतारने लगी है टैगोर गार्डन में उपमुख्य मंत्री मनीश सिसोधिया ने चुनावी जनसभा को संबोधित किया और बीजेपी कॉंग्रेस पर पानी बिजली की राजनीती करने का आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी साजिश रच रही है कि अगर MCD में आई तो पहले की तरह वो दिल्ली सरकार से बिजली और पानी MCD की तहट लाएगी और इन दोनों के दाम बढ़ाएगी एक कॉंग्रेस थी जिसने पूरी का पूरा पानी प्राइवेट टैंकरों को और प्राइवेट कंपरियों को बेच रखा दा वापस बीजेपी निए चारी है कंपरियों के भेंकर तबाब में दोनों की दोनों पार्टियां बीजेपी वाले इस तराक में हैं कि अगर नगर निगम में दुवारा से आ जाएगे तो दिल्ली सरकार से बिजली और पानी का काम चीन के वापस मेगर निगम को दे देंगे पहले भी मेगर निगम के पास होता था और अगर मेगर निगम के पास चला गया तो जान लीजे जान लीजे कि तुरंत ये बिजली और पानी महंगा कर देंगे वहीं हाउस टाक्स माफी के मुद्दे को भी आप हर एक जनसभा में भुनाना नहीं भूल रही इस मुद्दे पर भी मनिश्च सोधिया ने बीजेपी को कटगरे में खड़ा किया कि हम वनगरनेगं में आएंगे तो सब से पहले दिल्ली की जनता को जिसमें रेकिट ने लुप रखा हाउस टेक्स का रेकिट, हाउस टेक्स के दलालों का रेकिट उससे मुक्ति दिद्ली में हाउस टेक्स खतम कर देंगे इस दौरान दोनों ही प्रत्याशियों के साथ साथ काफी संख्या में लोग मौजूद थे दिल्ली से दिल्ली दरपन के लिए खुश्बू शर्मा की रिपोर्ट लुक स्वोल्ग कापी। झाल गिए वास